Hello and welcome to VR Mathematics adda। तो गाइज बहुत सारे बच्चों का ये प्रॉब्लम आ रहा था कि सर हम लोगों को जो जिस तरह का मॉडल सेट आया है, अगर मैथ्स के सवाल को देखे जाए तो उसमें से बहुत सारे सवाल ऐसे हैं सर जो काफ़ी लेंदी है उसको बनाना। तो आखिर ऑप्शंस को कैसे सेलेक्ट किया जाए और कैसे अप्रोच बनाया जाए। अब देखो मैं आपको बताऊं, आपके सामने जो 70 क्वेश्चन होंगे mcq के, उसके लिए टाइम होगा एक घंटा और 30 मिनट, one hour and thirty minutes. 70 question एक घंटा 30 मिनट में आपको बनाने हैं। अब उस 70 क्वेश्चन को आपको, आपको नहीं बनाना, उस 70 में से 35 क्वेश्चंस को ही आपको बनाने हैं। ठीक है गाइस, अब चलिए मैं सबसे पहले 5 ऐसे सवाल को दिखाता हूं जो आपके मॉडल सेट में आए हैं, बट उनको हम नहीं बनाएंगे, और क्यों ये भी हम देखेंगे। अब देखिए सबसे पहला सवाल है ना, दिमाग में आ गया। दूसरा सवाल देखो, जस्ट सवाल देखना, और ये रहा तीसरा सवाल, ठीक है, चौथा सवाल, ठीक है, देख लिया आपने, पांचवा सवाल, ठीक है। अब ध्यान दो। अच्छा एक बात बताओ कि इन पांचों ही सवाल को बनाने में कम से कम पाँच मिनट तो लगेगा एक सवाल को बनाने में, यानी कि five into five is twenty five. पच्चीस मिनट में पांच ही सवाल बनाएंगे, वो भी mcq एक नंबर का, ये कोई बात नहीं हुआ गाइस, है ना। अब देखो तो ऑप्शंस के लिए और क्वेश्चन के लिए आपको काफ़ी चूजी होना पड़ेगा, फिर काफ़ी सिलेक्टिव होना पड़ेगा क्वेश्चन के लिए, है ना। जैसे मैं बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं, for example this one, this one and this one, and there are so many examples questions in your model set. बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं आपके मॉडल सेट में जिनको बाय लुकिंग आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो कोशिश क्या करना है आपको और माइंडसेट क्या रखना है कि सबसे पहले उन 35 क्वेश्चंस को किए जाए जो बिल्कुल ही वन लाइनर हैं, मतलब एक लाइन में उसका आंसर है, क्लियर कट, इजी। उसके बाद जो अगर 35 नहीं हो पाया वन लाइनर, वैसे हो जाएगा, और अगर नहीं हो पाया तब बड़े क्वेश्चंस को हाथ लगाएंगे, अदरवाइज क्यों टाइम वेस्ट करना है आपको, है ना। होपफुली क्लियर होगा आपको मैथ के सेक्शन में कैसे आप अप्रोच बनाएंगे। अच्छा, अगर आप केमिस्ट्री और फिजिक्स को देखो ना गाइस, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन वन लाइनर ही हैं, उसमें ज़्यादा सोचने का नहीं है ना, सिंपली आप अप्रोच बना के सॉल्व कर सकते हो। होपफुली कुछ क्लियरिटी मिला होगा आपको कि कैसे आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है एग्जामिनेशन सेट, एग्जाम में, है ना। All the best and thank you so much. If you have got something from this video, do share the video, like and subscribe the channel. Thank you so much.